केवल अनुमान लगाना कि पती या पतनी कमा सकते हैं, चाहे पतनी पढ़ी लिखी है या नहीं है, केवल अनुमान लगा करके एक मेंटेनेंस याने भरन पोशन की राशी कोट के द्वारा दे देना क्या ये सही है, जे हाँ एक महात्वपून जज्ज्मेंट और ये जज्ज् करने के कोई पुकता सबूत याने एविडेन्स ना हो, तो कोट का क्या प्रिजम्शन रहेगा, कोट कैसे डिसाइड करेगी, भरन पोशन की जब कभी भी हम बात करते हैं, तो ये समझ लेना ज़रूरी है, कि दोनों ही कंडीशन में, चाहे पतनी के साथ मार पीट हुई हो, तो वो घरेलू हिंसा के मामले आ जाते हैं, धारा 23 में बताया गया है, The Protection of Women from Domestic Violence Act में, और दूसरा एक secular law है, जो सबी के लिए हिंदो, मुस्लिम, पार्सिस, एक जैन, सब सब के लिए एक बराबर है, तो वो पूरे देश में एक तरह से लागू होने वाला कानून है, Criminal Procedure Court 1973 और धारा 125 बहुत महात्व पूर्ण है, जादा तर जो cases होते हैं, 125 धारा के अंतरगत, वो भरन पोर्षन के पतनी के द्वारा किये जाते हैं, और पतनी के द्वारा जो किये जाते हैं, वहाँ पर court ये देखती है कि wife unable to maintain herself, बहुत important term है, जिसको court consider करती कि जहाँ पर वो यही बताया गया था सपन कुमार बैनर जी वर्सस स्टेट ऑफ वेस्ट बंदाल के case में, अब ये साबित करने के लिए कोई evidence नहीं था, जहाँ पर wife की जो earning थी, जो income थी, वो कितना कमाती है, कितने पैसे उसे मिलते हैं, इस बात का कोई सबूत नहीं था, court ने के अवल presume कर या कि वो job कर रही होगी, और ऐसा presume करके maintenance grant कर दिया, याने भरन portion की राशी दे दी, अब इससे challenge किया गया high court के उपर, और जब high court में appeal गई, तो high court ने कहा कि जब sufficient evidence नहीं थे, तो court के अवल presumption के base पे इस question को decide नहीं कर सकती थी, और ये इस वजह से महत्रपून judgment हो जाता है, तो evidence होने चाहिए, सबूत होने चाहिए, और जब कभी भी sufficiently amount जो earn करने की बात है, उसके अधी सबूत नहीं है, court अगर ऐसा केवल और केवल presume कर ले, कि wife कमा सकती है, या कमा रही होगी, तो वो बात ठीक नहीं है, उसके evidence होने जरूरी है, और अगर ऐसा नहीं होता, तो उसे high court में, या higher court में, challenge किया जा सकता है, appeal की जा सकती है, और इसी को कहते है, ground of presumption, कि केवल presumption के ground में, जब तक कि पुकता सबूत ना हो, तक ये ना हो, evidences ना हो, तो court इस question को decide ना करे, और ये बताएगा, सपन कुमार बनर जी वर्स स्टेट ऑफ वेस्ट बंगाल के case में, no presumption in evidence of any cogent with regards to maintenance, ये आपको जानकारी कैसी लगी, आप मुझे जरूर बताईएगा, comment box पे, और साथ ही किसी परिशानी के लिए दिकरना चाहते हैं बात, इस वीडियो के description में, detail है, link है, जहां से आप direct appointment book करके कर सकते हैं बात, आपको अगर जानकारी पसंद आती है, like, subscribe जरूर कर online legal advice आपका अपना channel है, मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए रखें आप अपना ध्यान,